हेलो फ्रेंट्स नमस्कार आज हम बात करेंगे लैटिन में बलड या ब्लीडिंग प्यार जिसको बोलते हैं उसको इबारे में मैं डॉक्टर मनीश काक कंसर्टन गैस्टरेंट्रॉजिस्ट Al servant मनीपॉल हॉस्पटल घाजयाबाद आजकल पेश्ट हमारे पास आरे हैं जिनको यह दिकत है कि जी लैटिन में बलड आ रहा है तो लैटिन में ब्लड का क्या कारण है इसमें हम कैसे रोकताम कर सकते हैं और क्या ट्रीट्मेंट अवेलबल है वो हम आज बात करते हैं अभी कुछ दिन पहले मेरे पास एक विक्ति आए जिनकी उमर 55 या 60 के बीच में होगी और उनका ये प्रावलम था कि उनको तीन साल से तीन साल से लैटिन में ब्लड आ रहा है उसके कारण उनका हिमोगलोबिन गिर गया उनका वजन कम हो गया और बॉड़ी बिलकुल कमजोर हो गई तो हमने पूछा इलाज बगारा क्या किया था आपने तो उन्होंने बता कई जगा से एंटिवाटिक भी चल गए सब हो गया लेकिन कुछ ट्रीट्मेंट नहीं आया फाइदा नहीं आया ट्रीट्मेंट से तो फाइनली एक सिंपल सा टेस्ट होता है जिसको कोलोनोसकोपी बूलते हैं कोलोनोसकोपी में मतलब लैट्रिन के रासे से एक कैमरा हम अंदर डालते हैं और इंटरस्टैंस को चेक करते हैं कि ये बलड कहां से आ रहा है तो उसमें ये निकल के आया कि उनके आँटों में चाले जखम है एक नहीं कई सारे जखम है कि इतने ज़्यादा जखम हो गए कि वो आँट उनकी बिलकुल एक फ्राइबल एक कमजोर आँट बन गई थी इतना ब्लीडिंग वहां से हो रहा था तो हमने उनका वहां से 20 kg से मुश्किल से 40-50 kg आदे रह गए हो तो फिर हमने उनको यहीं बताया वह आपने पहले क्या इलाज किया वह कैसे हम तो इलाज अपनी तरफ से कर रहे थे लेकिन अब हमें तो समझने आ रहा था क्या करना चाहिए इसलिए हमने सोचा कि इस वीडियो के जरिए हम आम पब दी जाएंगी और जो रिगलर एंटीबाइटिक्स वगारा होते हैं उस से इसमें कुछ फरक नहीं पड़ता क्योंकि इसका ट्रीमेंट बिल्कुल अलग है यह इन्फेक्शन वाली बीमारी नहीं है एक तो ब्लीडिंग लैट्र में होती है जो इन्फेक्शन से होती है जिस करना है जिसके जरीए कलियर होगा ब्लीडिंग के कारण और भी होते हैं सिंपल कारण होते हैं जैसे मस्से हिमराइड्स या पाइल्स इसको बोलते है या फिशर उसका ट्रीट्मेंट अलग है उसमें कभी-कभी सर्जरी करनी पड़ती है इसी तरीके से अलसेट्यू कोलोन बोलते हैं बड़ी आंत का कैंसर उसमें भी लैट्रिंग में बलड़ाता है और वो व्यक्ति भी इसी तरह से वजन कम होना खाना कम खाना भूख खतम होना वेट कम होना इस सरे सिंप्टम के साथ आता है और कई बार हमने देखा है कि अक्सर क्या होता है जब ब्लीडि पाइल नहीं होता है और सारा ब्लीडिंग इंफेक्शन वाला ओजर वाला ब्लीडिंग नहीं होता है कई बार ब्लीडिंग के कारण अलग भी होते हैं कुछ लाइफ थ्रेट्रिंग भी होते हैं जैसे कैंसर टाइप इसलिए कभी भी अगर आपका लैटिन में बलड आ रहा है हो सकता है surgery करके ठीक हो जाए हो सकता है कुछ medicine करके ठीक हो जाए लेकिन यह ठीक हो सकता है इतना मत वेट कीजिए कि वजन 90 kg से 40 kg हो गया शरीर खतम हो गया चलने की हिमत भी नहीं रही फिर finally ilaj में भी दिक्कत आती है तो friends finally मैं यही कहुंगा कि healthy रहे और healthy खाना खाये exercise कीजिए और junk food avoid कीजिए और कभी भी ऐसा कोई symptom हो तो तुरंट उसका treatment कीजिए thank you very much Namaskar